हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Mumbai Gullies के बारे में। दोस्तों, काफ़ी सारे लोग मुझे पूछ रहे हैं कि Mumbai Gullies जो है उसकी डेवलपमेंट आप Unreal Engine 4 में कर रहे हो या फिर Unreal Engine 5 में कर रहे हो, और अगर Unreal Engine 5 में नहीं कर रहे हो तो यार Unreal Engine 5 में क्यों नहीं कर रहे हो। तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। ये वीडियो हल्का सा टेक्निकल है, तो जो लोग game development बैकग्राउंड से नहीं है शायद आपके लिए ये वीडियो इतना इंटरेस्टिंग नहीं होगा, बट रिगार्डलेस अगर आपको Mumbai Gullies में इंटरेस्ट है तो एंड तक देख ही लीजिए ताकि आपसे कोई इन्फॉर्मेशन मिस आउट ना हो पाए। दोस्तों, जब भी आप कोई गेम बनाना स्टार्ट करते हो तो उसके पहले आपको ये डिसाइड करना रहता है कि आप कौन सी गेम इंजन यूज़ करने वाले हो, और साथ ही साथ ये भी लॉकडाउन करना पड़ता है, लॉकडाउन थोड़ा सा गलत वर्ड हो जाएगा, बट ये भी फाइनलाइज करना पड़ता है कि कौन सा वर्जन है उस इंजन का जो आप game development के टाइम पे यूज़ करोगे। और एक बार आपने वो वर्जन सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद अगर आप वो वर्जन को चेंज करना चाहते हो या फिर चेंज करते हो तो फिर उसके बहुत सारे नेगेटिव इम्प्लीकेशंस होते हैं जिसकी वजह से आपका प्रोजेक्ट बिगड़ने की या फिर उसका जो प्रोडक्शन टाइम है उसमें डीले आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऑब्वियसली जैसे जैसे इंजन के नए नए वर्जन आते हैं उसमें बहुत सारे एडवांसमेंट्स भी आते हैं, बट सिंस आपने एक प्रोजेक्ट ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है उसके अंदर कुछ ऐसे ऐसे फीचर्स भी रहते हैं जो नए इंजन में शायद डेप्रिकेट हुए होंगे, जिस वजह से जब तक आपको पूरा का पूरा क्लैरिटी नहीं है कि नए इंजन में क्या-क्या चीज़ें ऑलरेडी है और कितनी फीचर्स जो है वो स्टेबल है, तब तक नए इंजन में शिफ्ट करना is not advisable for any game. Now which brings us to the answer to the main question कि क्या हम Unreal Engine 5 use कर रहे हैं Mumbai Gullies के लिए। तो इसके अभी दो आंसर्स है। फर्स्ट आंसर ये है कि एज आप जानते हो Mumbai Gullies के दो वर्जन्स है, that is Mumbai Gullies prologue which is a smaller version of the bigger game, और एक Mumbai Gullies का फाइनल चैप्टर जो आएगा 2025 में। अब Mumbai Gullies प्रोलॉग हम लोग ने बोला है कि हम लोग इसी साल 2022 में लॉन्च करने वाले हैं। That is why हम लोग के पास ज़्यादा टाइम नहीं है एक्सपेरिमेंटेशन करने के लिए कि हम लोग Unreal Engine 4 से 5 पे स्विच करें, because हम लोग ने ऑलरेडी बहुत सारा जो डेवलपमेंट है वो Unreal Engine 4 में कर रखा है और उसमें से बहुत सारे फीचर्स जो है वो Unreal Engine 4 specific features है। Uh, that is the reason why for the prologue version we are not shifting to Unreal Engine 5, because अगर हम लोग ने वो स्विच कर लिया तो डेवलपमेंट में डिले आ सकता है, आने के चांसेस 100% है। That is why एक लर्निंग कर्व से जाना पड़ता है। जब तक आपको मालूम नहीं है कि इंजन में कौन से कौन से फीचर्स कितने कैपेबिलिटी दे सकते हैं आपको और क्या क्या टाइम आपका कट डाउन कर सकते हैं, तब तक it is not advisable to switch to the latest version, क्योंकि लेटेस्ट वर्जन लोग यूज़ करेंगे, उसमें नई चीज़ें सीखेंगे, मे बी कुछ कुछ गलतियां करेंगे और वो एक लर्निंग रिपोजिटरी बन जाएगी eventually further down the lane. तो एक बार वो जो उसके ऊपर के जो भी क्वेश्चंस है वो फोरम से आ जाएंगे, आपको पूरा पूरा मालूम पड़ जाएगा कि यार ये ये इसके शॉर्टकमिंग्स है, ये ये इसकी स्ट्रेंथ्स है, वीकनेसेस है, तो तब जाके आप उस इंजन पे शिफ्ट कर सकते हो। एंड सेम सिचुएशन हमारी भी है। प्रोलॉग uh, वाला जो वर्जन है we are sticking to Unreal Engine 4 जो हम लोग ने एग्जिस्टिंग वर्जन यूज़ कर रहे थे उसी वर्जन पे बना रहे हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं डेवलपमेंट। बट पैरेलल में we are researching on Unreal Engine 5। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, we have not ruled out कि हम लोग Unreal Engine 5 में बनाएंगे ही नहीं, बट प्रोलॉग जो है वो मैं कंफर्म बता सकता हूँ, प्रोलॉग Unreal Engine 4 में ही बन रहा है। अब आते हैं फीचर्स कंपैरिजन के बारे में। ऑब्वियसली बहुत सारे एडवांस फीचर्स हैं Unreal Engine 5 में, and we ourselves are surprised कि यार Unreal Engine 5 में जो फ्रेमवर्क है वो कितना ज़्यादा सिंपल कर दिया है। आपके पास अलग अलग तरह के सिस्टम्स बनाए हैं उन्होंने, जो अपनी पूरी पूरी जो मैप की टेरेन सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। फिर जो एआई सिस्टम है वो काफ़ी एडवांस कर दिया उन्होंने। एडिशनली बहुत ज़्यादा लोड ले सकता है Unreal Engine 5 compare to Unreal Engine 4। आपने मेरे चैनल के ऊपर मैट्रिक्स अवेकन्स वाला जो उन्होंने टेक डेमो निकाला था, जो Unreal Engine 5 में बना था, वो मैंने आपको दिखाया था। तो आपने अगर वो नहीं देखा तो फिर कार्ड्स में जाके देख लीजिए, आपको यहाँ पे यहाँ पे मिल जाएगा। That was amazing, that was like an eye opener of the capability of Unreal Engine 5। So definitely we are experimenting in house, और अगर हम लोग कंफर्टेबल हो गए, प्रोलॉग लॉन्च हो गया, उसके बाद फिर जब हम लोग Mumbai Gullies फाइनल चैप्टर के ऊपर काम करेंगे तब definitely Unreal Engine 5 is on the table. तब हम लोग डेफिनेटली कंसिडर करेंगे कि यार हम लोग Unreal Engine 5 में स्विच करें, because हम लोग खुद ऑन अ डेली बेसिस देख रहे हैं कि कितने सारे एडवांटेजेस हैं Unreal Engine 5 के over Unreal Engine 4। However, as I mentioned, uh, since we do not want to delay on the production uh, timeline, जो हम लोग ने डेडलाइंस डिसाइड किया इंटरनली, उसमें डिलेज ना आए, that is why we are not shifting uh, for Prologue का development from Unreal Engine 4 to Unreal Engine 5. And यही एग्जैक्ट एडवाइस मेरी नए डेवलपर्स को भी रहती है हमेशा। Uh, आपको लगता है कि यार नए इंजन में इतने अमेजिंग फीचर्स है, बट वो अमेजिंग फीचर्स भी धीरे धीरे you know old होते जाएंगे, because इंजन के जो अपडेट्स है वो आते रहते हैं, ऑन अ कांस्टेंट बेसिस आते रहते हैं। माइक्रो वर्जन्स जैसे 4.1, 4.2, 4.3, 4.3.1 ऐसे वर्जन्स आते रहेंगे, और जो डेवलपमेंट है वो इंजन में तो रुकने नहीं वाली। तो आप एज अ डेवलपर कितने बार इंजन स्विच करते रहोगे, that is you know what adds up to the development time, and that exactly is what is responsible for a game's delay. जितना ज़्यादा आप फीचर्स ऐड करते जाओगे या फिर इंजन स्विच करते जाओगे, उतना आपको खुद को अकोमोडेट करना पड़ेगा और उतना ज़्यादा आपका जो गेम का लॉन्च है वो पुश होते रहेगा। And we do not want to do that, we do not want to compromise either, because you know नए इंजन के वर्जन में आप नहीं जानते कि कौन सी चीज़ें अच्छी होगी या फिर कौन सी चीज़ आपने ऑलरेडी बनाई है जो पुराने वर्जन में एकदम मस्त के जैसे चल रही थी, बट अभी नए वाले वर्जन में आके वो टूटने लग जाती है या फिर उसमें कुछ बग्स आ जाते हैं। So that is why my always my advice is कि यार आप uh, एक इंजन के एक वर्जन पे uh, डटे रहो, इंजन स्विच करोगे तब तो यार और बड़े नाइटमेयर्स आते हैं। But that is always my advice कि आपने जिस चीज़ में स्टार्ट किया है पहले उस चीज़ को फिनिश करो और उसके बाद फिर उसके एडवांस चीज़ों पे जाओ, उसके बाद उसके एडवांस वर्जन्स या फिर अपग्रेड्स या फिर इंजन स्विच करना है तो वो करो। बट जिस चीज़ के साथ आपने स्टार्ट किया है उसको फिनिश करना बहुत ज़रूरी है। And that is my advice for any aspiring game developers या फिर जो एस्टैब्लिश्ड game developers है या फिर नए नए इस इंडस्ट्री में आते हैं उनको, उनके लिए ये एक सिंपल एडवाइस है। जो लोग ऑलरेडी इंडस्ट्री में हैं उनको तो ये कॉमन uh, सेंस पता ही रहता है। That is why you know we avoid switching to the latest version ताकि कुछ चीज़ें ब्रेक ना हो। इसी टॉपिक के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया है, अगर आपको वो वीडियो देखने में इंटरेस्ट है तो फिर उसको भी चेकआउट कर लीजिए, वो भी मैं डाल दूंगा कार्ड्स में यहाँ पे यहाँ पे। That's it for this video दोस्तों। आई होप आपको ये वीडियो से कुछ सीखने मिला होगा। अगर आप एक गेमर हो और इंक्विजिटिव हो कि यार इंजन कैसे काम करते हैं, क्या करते हो, एटसेट्रा एटसेट्रा, तो मे बी इस वीडियो से थोड़ी बहुत लाइट आपको मिली रहेगी। uh, मेरे फेस के ऊपर बहुत सारी लाइट है, रिंग लाइट लगा के रखी है मैंने, अच्छा खासा सेटअप कर दिया है। But anyway, that was a very poor joke, sorry for cracking that pathetic joke. <laughs> With that in mind, I will end this video guys. That's it for this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक बटन प्रेस कर दीजिए, मेरे चैनल को पहली बार ढूंढ रहे हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वो बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप मेरे अगले वीडियोस को मिस नहीं कर पाओ। मैं गेम्स और game development रिलेटेड काफी सारे वीडियोस बनाता हूँ। इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।